नेक्स्ट क्वेश्चन 2017 का सवाल है। It says Young's double slit experiment is first performed in air and then in a medium other than air. It is found that the eighth bright fringe in the medium lies where fifth dark fringe lies in air. सवाल यह है कि refractive index of the medium कितना होएगा ये हमें बताना है। हमारे ऑप्शन है 1.59, 1.69, 1.78 या फिर 1.25। अगेन सिंपल सवाल है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आधे मिनट में सवाल आपका हो जाना चाहिए अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो। सो, यहाँ हम बात करते हैं कि ये आपका मान लीजिए वाई डी एस सी सेटअप है, ये आपका एस वन, एस टू दो स्लिट्स हैं, ये आपकी स्क्रीन है, यहाँ पे सेंट्रल मैक्सिमा आपके सेंटर पे आएगा। नाउ हमें बात पता है कि आपका मैक्सिमास की जो लोकेशन आएगी वो आएगी बीटा टू बीटा और थ्री बीटा, यहाँ पे आपके मैक्सिमाज आएंगे। और हमारा जो बीटा की वैल्यू होती है, बीटा को हम यहाँ लिखते हैं, जो आपका फ्रिंज विड्थ है वो आएगा lambda capital D by D. ये आपकी मैक्सिमास की लोकेशन आएगी। हम इन जनरल बात कर रहे हैं, अभी इस सवाल पे नहीं कर रहे, चीज़ें आपको रिवाइज करवा रहा हूँ, राइट। और अगर मिनिमास की बात करें तो आपके मिनिमास की लोकेशन होती है beta by two, three beta by two और five beta by two, right, five beta by two and so on and so forth, ये आपकी मिनिमास की लोकेशन होएगी। नाउ इस केस में जब हम मीडियम चेंज करते हैं उस केस में अपना लैम्डा चेंज हो जाता है। तो आपका लैम्डा एयर अगर है, लैम्डा अगर एयर है तो लैम्डा डैश जो हो जाएगा किसी मीडियम में वो हो जाएगा lambda air divided by mu, आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाएगा। सो लैम्डा इन मीडियम ये आपका इस तरह से वेरी करता है और ये यहाँ पे म्यू की वैल्यू हमें बतानी है कितनी होएगी। नाउ सिनेरियो ये है कि eighth bright fringe in in a medium, तो मीडियम में आपका जो एट्थ ब्राइट फ्रिंज है उसको हम लिखेंगे, uh, मैं आपके लिए लिख देता हूँ एट्थ फ्रिंज ब्राइट या फिर एट्थ मैक्सिमा लिख लेते हैं, मैक्सिमा इन मीडियम, उसको आप लिखेंगे तो एट्थ मैक्सिमा की लोकेशन होएगी आपकी eight multiplied by lambda dash D by D, और उसको आप eight lambda D by mu D लिख सकते हैं। ये आपकी लोकेशन आ गई एट्थ मैक्सिमा की। नाउ इसके वैल्यू बराबर है आपका fifth minima in air, right. So air में जब हम फिफ्थ मिनिमा लिखेंगे तो उसको हम इस फॉर्मूले में लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाइड बाय, इसकी जो लोकेशन आएगी beta by two, two multiplied by five minus one multiplied by lambda by two और ये आपकी डी बाय डी, ये लोकेशन हो जाएगी इसकी। नाउ इन दोनों को हमने बराबर कर देना है। अच्छा, ये जो आपकी लोकेशन आई आ, ये एयर में है और ये वाली इन एयर, ये वाली आपकी मीडियम में है, तो इन दोनों को बस इक्वेट करके अपना आंसर आ जाएगा, which implies 8 lambda d divided by mu d will be equal to uh, 2 into 5 यानी कि 10 माइनस uh, ये करेंगे 9 uh, multiplied by lambda by 2 uh, d by d. So lambda d by d भी एक आपका कैंसिल हो जाएगा, म्यू की हमें वैल्यू चाहिए, म्यू उधर ले जाते हैं। सो इम्प्लाइज आपका म्यू जो आएगा वो हो जाएगा 16 डिवाइड बाय 9, टू से मल्टीप्लाई होगा 16, डिवाइड बाय 9। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा। सो ये अप्रॉक्सीमेटली इसकी वैल्यू आ जाएगी 1.78। अ, इसको जब हम, अ, डिवाइड करेंगे सो अप्रॉक्सीमेटली 1.78 के बराबर होएगा। So which means option number C 1.78 would be the right answer.